दोस्तों, दुनिया में वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ जैसे इंस्टीट्यूशंस क्यों हैं, ये कैसे आए, इसके अलावा आखिर यूएस डॉलर दुनिया की सबसे बड़ी ट्रेडिंग करेंसी क्यों है, आखिर ये दुनिया की सबसे बड़ी कारोबारिक मुद्रा क्यों है, तो इन सब का आंसर जानने के लिए हमें Bretton Woods system को समझना होगा। वैसे Bretton Woods system की जो शुरुआत है वो 1944 से शुरू हुई, बट हम थोड़े से पहले की बात कर लेते हैं। तो अगर हम इससे पहले की बात करें तो देशों को व्यापार करने में बहुत ही प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता था। Bretton Woods pranali के लागू होने से पहले देशों को ट्रेड करने में बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती थी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स थी एक्सचेंज रेट। अब सामान के बदले सामान तो लेना देना तो बहुत ही पुराना हो गया। अब जब मुद्रा से पैसों से लेन देन होता था तो इसमें जो एक्सचेंज रेट था, विनिमय दर थी, उसकी समस्या का सामना देशों को करना पड़ता था। कई बार किसी देश की करेंसी का जो एक्सचेंज रेट था वो बहुत ही बढ़ जाता था, कई बार वो अचानक से बहुत ही घट जाता था। तो ये कुछ ऐसी प्रॉब्लम थी। इसके अलावा करेंसी को एक्सचेंज करने में, बदलने में भी बहुत प्रॉब्लम होती थी। लाइक मेरे पास अगर मान लीजिए इंडिया के पास अगर चाइना की करेंसी है तो उसे एक्सचेंज करने में उसे बहुत दिक्कत होती थी। लाइक वो सिर्फ नॉर्मली चाइना के साथ ही उस करेंसी से व्यापार कर सकता है। अगर उसे अमेरिका के साथ व्यापार करना है तो हो सकता है भाई कि अमेरिका उस करेंसी को एक्सेप्ट ना करे। मतलब अगर हमारे पास किसी दूसरे देश की करेंसी है तो हो सकता है कि उस करेंसी से हम किसी तीसरे देश के साथ व्यापार ना कर पाएँ। तो इसमें एक्सचेंज करने में काफ़ी प्रॉब्लम्स थी। हो सकता है ना, मान लीजिए कि हमारे पास चाइना की करेंसी है, तो अगर हम बहुत पहले की बात कर रहे हैं तो हो सकता है कई सारे देश उस करेंसी को एक्सेप्ट ना करते हों। तो कुछ इस तरह की प्रॉब्लम्स थी। इसके अलावा जो व्यापार होता था वो द्विपक्षीय होता था, बाईलैटरल होता था। अब ऐसे में कई सारे देशों में बाईलैटरल जब व्यापार होता था तो कई कॉन्फ्लिक्ट्स सामने आते थे। अब उन जब वो कॉन्फ्लिक्ट सॉल्व नहीं होते थे, जब वो विवाद सॉल्व नहीं होते थे, तो कई बार युद्ध भी हुआ करते थे। तो ये भी एक समस्या थी विश्व व्यापार की। इन सब के अलावा अगर हम बात करें वर्ल्ड वॉर टू की, तो 1940 के दशक में वर्ल्ड वॉर टू के कारण जो यूरोपीय देशों की जो अर्थव्यवस्था थी, जो इकोनॉमी थी, वो पूरी तरह ध्वस्त हो चुकी थी, कोलैप्स कर चुकी थी। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के कारण यूरोपियन जो इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर था वो डिस्ट्रॉय हो गया था, बर्बाद हो गया था। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर ने सोवियत यूनियन पर भी अपना एक प्रभाव छोड़ा था, मतलब वो भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर से प्रभावित हुआ था।
अब ऐसे सिचुएशन में यूरोपियन कंट्रीज़ की जो इकोनॉमी थी उसको रिकंस्ट्रक्शन करना था, मतलब अब उसका पुनर्निर्माण करना था और विश्व को एक विकास की ओर ले जाना था, विश्व में विकास कार्यक्रम शुरू करना था। तो इन समस्याओं को, जो व्यापार से रिलेटेड समस्याएँ थी, वर्ल्ड वॉर टू के कारण जो समस्याएँ थी, इनको सॉल्व करने के लिए जुलाई 1944 में, जुलाई 1944 में Bretton Woods, Bretton Woods US में एक जगह है, अमेरिका में एक जगह है, तो यहाँ पर मॉनेटरी एंड फाइनेंशियल कॉन्फ्रेंस की गई, एक मौद्रिक और वित्तीय सम्मेलन किया गया जिसमें 44 देशों के 730 रिप्रेजेंटेटिव्स ने, प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया था। वैसे ये मॉनेटरी एंड फाइनेंशियल कॉन्फ्रेंस यानी कि एक वित्तीय सम्मेलन क्यों किया जा रहा था, इसका रीज़न आपको थोड़ा सा मैंने हिस्ट्री में दे दिया। इसके अलावा एक विश्व में एक एफिशिएंट फॉरेन एक्सचेंज सिस्टम स्थापित करने के लिए, एक ऐसा सिस्टम बना बनाने के लिए जिसमें पैसा आसानी से, करेंसी आसानी से चेंज हो सके, इसलिए ये बैठक की जा रही थी, सम्मेलन किया जा रहा था ताकि अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक विकास को बढ़ावा दिया जा सके, इंटरनेशनल इकोनॉमिक ग्रोथ को भी बढ़ावा दिया जा सके। तो इसलिए भी ये समझौता या ये जो सम्मेलन था वो किया जा रहा था। तो अब हम बात करते हैं कि आखिर Bretton Woods system में कौन से प्रोविजंस किए गए थे, आखिर इसे लागू करने से दुनिया में क्या परिवर्तन हुआ, क्या चीज़ सामने आई। तो 1958 तक Bretton Woods system को पूरी तरह लागू कर दिया गया था। अब जब एक बार इसे लागू कर दिया गया तो इसमें सबसे पहला जो प्रोविज़न था वो ये था कि अब यूएस डॉलर को सो, सोने के मूल्य के बराबर, सोने की जो वैल्यू है उसके बराबर आंका जाएगा, उसके बराबर देखा जाएगा और जितने भी देश हैं वो अपनी करेंसी को यूएस डॉलर के हिसाब से देखेंगे। अब इसे थोड़ा सा समझ लेते हैं। हाँ, एक बात ये भी है कि इसमें यूएस ने ये कहा कि हम एक आउंस सोने पर, एक आउंस सोने का मतलब होता है साढ़े अट्ठाईस ग्राम सोने पर, गोल्ड पर हम पैंतीस डॉलर करेंसी छापेंगे। अब ये इसका कोर पॉइंट है, तो प्लीज़ ध्यान से समझिए। अब Bretton Woods pranali से भी पहले क्या होता था कि जितने भी देश थे वो अपने गोल्ड रिवर रिजर्व को देखते थे कि हमारे पास इतना सोना है और उसी हिसाब से वो अपने देश में करेंसी निकाल देते थे। मान लीजिए कि भारत के पास 10 किलो सोना था, हाइपोथेटिकल है ये, 10 किलो सोना था, तो उसने सोचा कि मेरे पास 10 किलो सोना है, मैं, अ, 10 लाख रुपए निकाल देता हूँ, 10 लाख रुपए की करेंसी निकाल देता हूँ। चाइना के पास 20 किलो सोना था, तो उसने सोचा कि मैं अपने जो यान चलता है वहाँ पर, तो मैं अपने 40 लाख यान निकाल देता हूँ। सब अपना अपना देखते थे और अपने ही हिसाब से, कोई फिक्स नहीं था, सब अपने हिसाब से गोल्ड को ध्यान में रखकर करेंसी निकालते थे। तो ये जो सिस्टम था ये सभी देशों में अलग-अलग था, तो सभी देश अपने हिसाब से कर रहे थे, तो ये बहुत ही अलग था, इसी के कारण प्रॉब्लम्स होती थी।
अब दोस्तों इस इमेज को ध्यान से देखिए। इस इमेज में क्या बताया गया है कि अब देखिए, जब Bretton Woods system लागू हुआ तो ये फैसला लिया गया कि जो यूएस है, यूएस जो करेंसी, यूएस जो है वो अपनी करेंसी को गोल्ड के हिसाब से छापेगा और दुनिया अपनी करेंसी को यूएस डॉलर के हिसाब से छापेगी। यूएस जो है वो गोल्ड के हिसाब से छापेगा और दुनिया यूएस को देखकर अपनी करेंसी छापेंगी। देखिए, यूएस ने कहा कि मेरे पास अगर एक आउंस सोना है, मतलब साढ़े अट्ठाईस ग्राम सोना है, गोल्ड है, तो मैं पैंतीस डॉलर करेंसी छापूंगा और बाकी फिर सभी देश अपना इसी हिसाब से देख लें। जैसे कि अगर भारत के पास एक आउंस सोना है तो अब भारत पैंतीस डॉलर के बराबर अपने रुपए को छाप सकता है। इसे थोड़ा और आसान करते हैं। अब मैंने बहुत ही डिवाइड किया, मल्टीप्लाई किया, तो एक छोटी सी इक्वेशन सामने आई है समझ, जिससे हम आसानी से समझ सकते हैं। मतलब ये है कि अगर यूएस के पास 0.81 ग्राम गोल्ड है तो यूएस एक डॉलर छापेगा, एक डॉलर करेंसी अपनी निकालेगा। और इसी तरह अगर भारत के पास 0.81 गोल्ड ग्राम गोल्ड है तो भारत भी एक डॉलर के बराबर अपनी करेंसी को छाप सकता है। अब एक डॉलर का मतलब क्या है भारत में, तो एक डॉलर का मतलब भारत में आज के टाइम पर छिहत्तर रुपये है। तो मतलब यह है कि अगर भारत के पास 0.81 गोल्ड ग्राम, एक जो इतना ग्राम अगर भारत के पास सोना है तो भारत छिहत्तर रुपये छाप सकता है। अमेरिका एक डॉलर छापेगा तो भारत छिहत्तर रुपये छाप सकता है गोल्ड के हिसाब से। मतलब कहने का यहाँ पर यही है कि पहले ऐसा नहीं था कि यूएस डॉलर को देखा जाए, बट Bretton Woods system आने से ये हुआ कि अब सब यूएस के हिसाब से चलने लगे। यूएस जितनी करेंसी गोल्ड के हिसाब से छापता है, सबने यूएस को देखना शुरू कर दिया कि अगर यूएस एक ग्राम गोल्ड पर इतना डॉलर छाप रहा है तो हम भी अपनी ही उतनी ही करेंसी यूएस डॉलर के हिसाब से छापेंगे। एक बात तो हो गई करेंसी की कि सब यूएस के को देखकर ही करेंसी अपनी छापेंगे, बट यहाँ पर दूसरी बात ये हुई कि अब यूएस ने एक गारंटी दे दी कि जिस भी देश के पास एक आउंस गोल्ड है उसको हम 35 डॉलर दे देंगे। इसके साथ ही जिसके पास 35 डॉलर है उसको हम वन आउंस गोल्ड दे देंगे। तो यहाँ पर एक गारंटीड जो सिस्टम है वो लागू हो गया कि दुनिया में किसी भी, भी देश के पास अगर 35 डॉलर है तो आप एक आउंस गोल्ड अमेरिका से ले जा सकते हो। इससे जो एक्सचेंज रेट था वो फिक्स हुआ और लोगों को विश्वास हो गया, वर्ल्ड ट्रेड बढ़ा। जो देश थे उन्हें गारंटी मिल गई कि अगर हमारे पास 35 डॉलर हैं तो हम एक आउंस गोल्ड खरीद सकते हैं। भाई डॉलर तो कागज़ की नोट है, डॉलर तो एक नंबर है, बट हमें एक उसके बदले में एक गोल्ड मिल जाएगा और गोल्ड तो एक गारंटीड चीज़ है।
तो यही था Bretton Woods system. अब थोड़ा सा और इसमें कुछ की पॉइंट्स हैं, उन्हें समझ लेते हैं। अब एक्सचेंज रेट वगैरह को कंट्रोल करने के लिए, स्टेबल करने के लिए एक संस्था बनाई गई थी आईएमएफ। तो आईएमएफ जो संस्था है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जो ये संस्था है, जो ये इंस्टीट्यूशन है, ये Bretton Woods agreement के तहत ही स्थापित हुआ। इसके अलावा जो रिकंस्ट्रक्शन करना था, जो डेवलपमेंट करना था यूरोपीय देशों का, उसके लिए आईबीआरडी यानी कि international bank for reconstruction and development की स्थापना की गई थी। तो आईएमएफ और आई आईबीआरडी ये दो इंस्टीट्यूशंस Bretton Woods agreements के तहत लागू हुए थे, आए थे। आईबीआरडी का मतलब वर्ल्ड बैंक ही है। इन दोनों ही इंस्टीट्यूशंस को ट्विंस ऑफ Bretton Woods भी कहा जाता है। अब हम बात करते हैं कि आखिर ये जो व्यवस्था थी, जो ये सिस्टम था, वो कोलैप्स क्यों कर गया, आखिर Bretton Woods system ख़त्म क्यों हो गया। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि अमेरिका ने ये गारंटी ले ली कि जिसके पास पैंतीस डॉलर हैं हम उसे एक आउंस गोल्ड दे देंगे। अब उस समय अमेरिका ने जब ये बात कही थी, उसके पास गोल्ड बहुत सारा था, तो उसके पास कॉन्फिडेंस था, उसने ऐसा कह दिया और ऐसा मतलब नियम लागू हो गया। बट ओवर द पीरियड जैसे जैसे टाइम बीतता गया तो यूरोपीय देश थे, कई सारे देश थे जिन्होंने व्यापार के तरीके व्यापार किया, बहुत सारा व्यापार किया और उससे बहुत सारे डॉलर्स को कलेक्ट कर लिया और उस डॉलर्स थे, उस डॉलर्स के द्वारा यूएस से गोल्ड को खरीदना शुरू कर दिया। अब ऐसे में हुआ ये कि यूएस के पास गोल्ड रिजर्व कम हो गए, बहुत ही कम हो गए, जिसके कारण अब यूएस ने क्या कर दिया कि पहले तो यूएस पैंतीस डॉलर पर एक आउंस गोल्ड देता था, बट अब यूएस ने कहा नहीं, हम बयालीस डॉलर पर एक आउंस गोल्ड देंगे। इसके बाद ये समस्या तब भी नहीं रुकी, यूएस का जो गोल्ड रिजर्व था वो ख़त्म होता ही गया, जिस कारण से जो राष्ट्रपति निक्सन थे उन्होंने उन्नीस सौ इकहत्तर में डॉलर को जो गोल्ड में कन्वर्ट किया जाता था, मतलब जो ये परिवर्तन किया जाता था, गोल्ड मतलब डॉलर लिया और सोना दिया, इसको कुछ समय के लिए उन्होंने रोक दिया, बिल्कुल सस्पेंड कर दिया, अस्थायी तौर पर स्थगित कर दिया। और फिर विचार किया गया, सभी ने, अमेरिकी अर्थशास्त्रियों ने विचार वगैरह किया और इसके बाद 1973 में Bretton Woods system को कोलैप्स कर दिया गया। तो इस तरह Bretton Woods system जो था वो कोलैप्स हो गया। बट हाँ, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक आज भी दुनिया में मौजूद हैं और इनका एक बहुत ही बड़ा रोल है।
लेकिन जब ये Bretton Woods system collapse कर गया तो उसके बाद ये डिसीज़न लिया गया कि अब कोई भी देश अपनी करेंसी को किसी दूसरे देश की करेंसी के साथ जोड़ सकता है। लाइक पहले यूएस के साथ जोड़ा जाता था, अब किसी भी दूसरे देश की करेंसी के साथ वो जोड़ सकता है, जैसे यूके के साथ भी जोड़ सकता है, फ्रांस के साथ भी, किसी भी देश के साथ अपनी करेंसी को जोड़ सकता है। और जो अब करेंसी का जो रेट है वो फिक्स नहीं रह गया, अब करेंसी का रेट जो है एक्सचेंज रेट वो मार्केट के हिसाब से वो तय किया जाने लगा। अब मार्केट के हिसाब से एक्सचेंज रेट ऊपर हो जाते हैं, नीचे हो जाते हैं। जितने भी देश हैं उनकी जो सेंट्रल बैंक्स हैं, जैसे कि हमारा देश का आरबीआई है, तो ये एक्सचेंज रेट को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं अपने देश के लिए। लाइक अगर इंडिया का जो एक्सचेंज रेट है वो बहुत ही ऊपर जा रहा है या वो कंट्रोल में नहीं है, तो आरबीआई क्या करता है, ज़्यादा से ज़्यादा जो डॉलर्स उसके पास होते हैं उसको निकाल कर एक एक्सचेंज रेट को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। I hope friends ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। Thank you.